तच्छी जै काल जी आज एक नवा डिसाइन लगके हाजिर हुए हैं और मेरी कोशिश यहा कि यह फ्लार जड़ाया मता नुसी खावा ते सबतों पहला मैं थल्ले फ्लार ड्रॉ कित्ता हुए है ते उत्ते मैं पहला वाइट कलर दे नाली ब्राशिंग करांगी फिर थोड़ा मतलब एदेविचे थोड़ा चाहे टर्च दितता पूरी तरह मी मिकसिंग नी करनी जस्ते जिस तरह स्टॉक हुन देना इस तरह करना थि पूरी मिकसिंग नी करांगे एदे विच थोड़ा चाहिए टार्च दितता, पूरी तरह मिक्सिंग नी करनी, जस्ट जिस तरह स्टॉक होंदे ना इस तरह करना, आसी पूरी मिक्सिंग नी करांगे, सब पहला मैं एक कहना कि वीडियो नू लाइक करना शेर करना मेरे चैनल नू सब्सक्राइब करना सोने सोने डिजाइन सिखन देलेई डिजाइन देखन देलेई और कुछ ना कुछ नमा मोटिवेशनल सूनव देलेई सो आज भी मैं तोहा डेलेई जड़ी एक चीज लेके आई नू एक कहलो कि एक परमात्मा दी कुद्रत दी एक कहोजी चीज है जिन्नू असी मतलग की पंचियाँ दा सर्ताज के दिन्या बाज दी गाल करांगी एक मोटिवेशन दिन्दा सानू बाज बाज जिमें किसा आसित कि पंचीयाता सरत आ जांते था क्योंhes पारिश होंदियाँ सप मुद्रत दी है कंगी दा भी म्तलग आपने पंकफेलग के विच ज जा लोग जांदेने था बाज आप न concrete जड़ा की असमाने जवल बदलात उपर भी मतलब आपने पंक भला के और दूसरी गल एक के बाज दे सिर में ता नो एसकर के सुना रही है तो कि इस चीज़ा में तो अधी लाइफ दे नाल ही एक रिलेशन जड़ाया वो काइम करना चाहनी है और तुसी देख रहे हो मैं फ्लार भी प्लीज फ्लार दे वल देखना है और कहानी नू सुनना है ठीक है ठीक साट शोड़ाय जड़ भी खिंट हमें वह लिए ठीक से सिर अगजी पाहते नूसरी बने। लेकिन बात जड़ा हुंदा है नो कधी कोशिश नी करदा भी तु मेरी तो उड़ जा जा उन्नू पता है कि छोटिया मोटिया जड़िया रूखाफटा ना तो मैं उड़ारी पर निया था इन्ना ने आउना ही आउना या ता उड़ा रहें दा फिर बहुत उच्छी उड़ बहुत उच्छी मतलब एन्नी को उच्छी तुसी देखते हो थी उड़ारी हुंदी आ है उत्थो कता को उड़ारी हुंदी अभी जित्थे ओक्सीसलिदी भी कमी हो जाँदिया था फिर उथे जाके कावर थे पन्ची जड़े ना आटोमैटकली खतम हो जाने ज़दो ना ऑ सिखो ते एक जीवन जहुंदी कला सिखो क्योंके साधियां लाइफ देविच भी आमें दिया मुश्कला ने कई इंसान और काम मांगों आउंदे ने जड़े किसा आनू साधे लक्ष तो पिछे नूँ खेच देदे हाना ते एक मिनट अपना आ लक्षना के पिछे रहा है जो एदे विच मैं थोड़ा जहां जमें सारा करके ना डार्क फ्रोजी तो बाद स्टोक देटे ने विच विच मिक्सिंग नी किती मैं जमें तानू लग रहा है जमें शेडिंग हुन मैं थोड़ा जह इथे देख वा सेंटर पॉइंट है इथे ब्लैक ताफ से देखे आउटलाइनिंग सारी ब्लैक दी करां दी और ब्रीक ब्रीक आउटलाइनी करनी है बहुत मोटी नी करनी और उन्हीं देर फिरसी आपनी मोटिवेशन ते जानने है कि जड़ा बाजदी गाल आपा का रहे इसी मैंनू पता जिट्रा इंड़ा आपने आपने ह попроб जानाए अपने अंदूर्ण आपने अपने आप इसी ब्रेकर नीं पॉप यह यहान चाना तीक है वो सिर्फ थे आनिन दीन दा आपनी उद्वाल आपने लक्ष वाल जित्तियों पँचन का है ठीक है आपा कित्थे बहुंच चुक्के हैं होना आपा जड़ा बीज कट देया ना फलार दे उपर कट के डंडी जी और बीज लगावाँगे यलो कलर दे पर अजे नहीं लगावाँगे अजे आपा पहला इस तो पत्ती सिखाँगे मैं पत्ती सिखाऊंगी तो आनू थले देखो पत्ती ड्रॉव करनी है छोटे-छोटे तिखिये तिखिये जे स्टॉक लगाके साइड़ा थे ठीक है और उस तो बाद मैं करूंगी मिक्सिंग ये दो पत्तिया मैं ड्रॉव करनी हैं मिक्सिंग यलो और ग्रीन कलर दी ठीक है ता फिर बाज से आजने उननी जरनों में वही उडान रखो सो जड़िया मसीब्ता ओन गिया प्राब्लम्स ओन गिया और आपने आप ताड़े जीवन चो पज्जान गिया ता हमेशा एक कंसंट्रेट करया करो चीज थे ठीक है मेरा मतलग तुसी समझ ही गए हुए छोटी जी गाल सनौन दा कि बाज देना रिलेट करन गया तो अमीद कर दिया कि तो अनुए जानकारी और एक मोटिवेश्चन पसंद आई होएगी ते हुन आप पूरी तरह पेंटिंग ते आजाएगे जिवें ग्रीन कलर दे नाल करके फिर यलो कलर दे नाल करके थोड़ी मिक्सिंग दें तो बाद फिर अपका पत्ती दी आरी है नो वुवी प्ले तो तुछी चाओ थे इन्नो राउंड ब्रेशना कर सब्ली तो तो शीचाहे उत Kaf Village न कार सब्लाइज। क्योंकि में फ्ली में फ्लेटब्रेशना कार्ले निया और ज्यदो मैं हुन मैं पत्ती मैं तोलकुर टॉक्ष तच करना को कि बलाक कलर बहुत डार कुंदा यह दिनाल फिर बहुत डाकनेस जी आ जाएगी थोड़ा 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 लाइट्लाइटी लगाना क्यों भूदा कट लगा रहे है तुसी देख सब्सक्राइब तो बहुत डार्क देख रहा है क्योंकि ज्यादा तर ब्लैक कलर अगर मैं यूज कर दिया ना तो तो थोड़ी mixing कर लेनी है जड़ा मैं विच जग हुआ फ्लार देवेच वड़ा जड़ा स्टॉक लगाया थी ब्लैक कलर ओध मैं थोड़ा प्रोजी कलर मिक्स किता सी वह देना बहुत डार्क देख थे तुस्य स्टॉक नहीं है तुसी समझ गए हो गए छोटिया छोटिया लाइना दितन तो बाहत एन्नों थोड़ा ज्या वाइट टाच देदेना थोड़ा ज्या ग्लो करन किया साडिया पत्यान थोड़ा होईगा ब्लैक कल देनाल थोड़ा थोड़ा घृटभाख दीन और उस तो बाद जडिया यालो कलर दιά पांवीज लगावांगे उनिह तरह आप उमिचे लगींहों अपना ऋवी सख गया हए गा सो मैं उमीद कर दिया कि तो अनुए डिजाइन पसंद आया होएगा मैं वैसे पूरा सखोना चाओं दी सी बट वीडियो एक दिना थोड़ी ची बड़ी बांदे सी मैं कोशिश करांगी कि जे में तो एक वीडियो होर बनी था मैं एक फ्लार जे तुसी कऊँगे गिब्द बा अनुए आरे हैं यह सुखन तो बाद ना जटो एदे वेच वेच थोड़ा थोड़ा तुसी वाइट अच दे देना जरूर ओधे नाल थोड़ा जया हो और मतलब हाइलाइट हो जेगा थोड़ा घ्रेस आजेगी थोड़ी फिनिशिंग भी आजेगी ठीके फुन थोड़ी आप नीचे नो डंडी बना लिए डंडी भी तुसी राउंड ब्रेश ना बनाल हो फ्लैट नाल बनाल हो जड़ा तानो कम्फर्टेबल लागदा ओ तुसी कार सब्सक्राइब और उन्नों भी आपा थोड़ा हाइलाइट करने ले थोड़ा ज़वेच वाइट मिक्स करांग ते इसे तरह ही एदे नाल भी एक फ्लार है पर आज मैं जड़ा या ओ फ्लार तानो नहीं सखाऊंगी ओधी जगाते मैं एक एदे उपर ना एक छोटा फ्लार जड़ा ओक टेकिता होया डिजाइन में तानो ओदो बूरा दखाऊंगी जदो मेरा कम्प्लीट हो जगा उन्न दे वेच वाइट कलर दी डॉटिंग देन देना थोड़ा जया उबर के फ्लार दी लुक जड़िया हो साड़े सामने आएगी और हून एदे उपर थोड़ी मैंता नू एदे छोटी जी कली या ओ सिखाऊंगी सब तो पहला इन्नू आपा उलिकांगी पैंसल नाल मैं उलिक देना सी मैंनों दबारा थोड़ा कोटिंग करांगी ताकि यलो कल जड़ा छुप जावे ता एदे नाली बस मैं डिजाइन पूरा बनाया हुए है फ्लार दे नाल और एजड़ी मैं कली बना रही है मतलब पूरा फ्लार नहीं हजे खिडिया होया खिलन दी त्यारी इनु हुन मैं उससे तरह ही फ्रोजी कलर दे नाल आउटलाइनिंग करके सेम प्रोसेस फ्लार वाला यह आपकरांगे निवे फ्लार दे विच पहला आपा लाइट कार लिया सी पर है क्योंकि एरिया काट था यह अदे नाल आउटलाइनिंग जड़ी करांगे ना उन्नुह आपां फिलादांगे स्टॉक देदांगे उदे नाल यह काफी मतलब ग्रेस फूल हो जेगा फ्लार देखो स्टॉक क्रेट करने यह ऐस तरह लगे कि जिमें शेडिंग कि त्यूंग दिया समझ गए हो गे तुसी शायद पूरी mixing निकरनी मिक्सिंग उन्दा पूरी इतना पता इना लगे भी स्टॉक त्या इथे पता लगना चाहिए स्टॉक तह मतले पता लगना चाहिए भी स्टॉक है गया जिमें वाइट कलर दो पर फ्रोजी स्टॉक ए फरकुन ना रही है थो दंदी बना के फून सेंटर दे विच दंदी बनाऊंगी बना उन्तो बाद मैं एनुवी फ्लार दे नाल कोनेक्ट करांगे ठीक है इस तो बाद नाल लीव्ज तो सेम प्रोसेस हो ही है तो बहुत बहुत ता नमाज जी